संसत भवन में पंखे चट से नहीं जमीन से जुड़े हैं और उसकी वज़ा कुछ काफी खास है और आपको उसकी वज़ा सुनके भी काफी ज्यादा मज़ा आने वाला है तो चलिए बताती हूं कि वो क्या वज़ा है पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्स कर लिजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिसकी वज़ा से आप और हम साथ में चुड़े रहे हैं और आप तक हम नई नियूस पहुंच आपाई अगर वीडिय अच्छी लगी तो जाते जाते एक कमेंट करते हो जरूर जाई और साथ के साथ एक लाइ जगह ते सिर्फ श हिए और शट ही एक ऐसी जगह जहां पर पंखे लगा सकते और उसी के साथ अगर मैं आपको यह संसत्ध भवन में ऐसे पंखे लगे हुए हैं कि जमीन से जुड़े हुए हैं और जमीन से ववह पर त्षट पर पंखे नहीं लगे हुए हैं तो अभी आपने कभी भी संसद की वीडियो या फोटोस देखी होगी अगर आपने कभी गौर किया होगा तो वहां पर आपको दिखाई दिया होगा कि वहां पर पथर के पिलर वगेरा लगे हुए हैं खड़े हैं और उसके उपर ही पंखे लगे हुए हैं और पंखे इस तरीके से लग प doubler उसकी वजह के बारे में अगर आपको नहीं पता तो चलिए मैं बता देते उसकी वजह किया है तो उसकी वजह है आर्किटेक्ट और यह संसद्भवन 1921 में बना था और अब ही आप बोलेंगे कि आर्किटेक्ट उसकी वजह bes Rankystem अगर उन्होंने जो भी मीटिंग वहां पर होती हैं, तो अगर बाइदवे वहां पर पंखे लगाये जाते, अगर छट से लगाये जाते और नीचे पाइप खीचा जाता और वहां पर लगाया जाता तो वह लुक वगारा काफी अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए उस आर्किटेक्ट ने एक एसी चीज निकाली कि इस चीज की लुक खराब नहीं करनी चाहिए, तो हमें कुछ और करना चाहिए, तो उन्होंने इन पंखों की छट की जगा पे जमीन से पंखे लगाने के लिए सोचा, और उस जगा पर खड़े कर दिये एक पत्थर के पिलर, और पत्थर के पिलर के सा यह पंखे लगा दिये गए जिससे बहुत ही असानी होती है संसद में बैठे हुए लोगों को हवा लेने के लिए और उसी के साथ अगर आप लोगों को पता होगा अभी आप लोगों के दिमाग में यह चीज़ आ रही होगी कि अभी तो एसी आ गए हैं और इतना जादा कमात लगाते और संसद भवन में यहई हैं यह फैं तो आपको यह बीचीज बतास कि वहाँ पर एसी लगाने की बात की गई थी पहले habitat लोगों ने इस लगाने के भी बात की थी पर वहां के कुछ लोगों ने इसको विरोध किया वी रोध करते हुए उन्नोंने यह चीज़ बोल और कोई भी AC नहीं है और उसी के साथ अभी आपको लगेगा कि इसका compound इतना क्यों बड़ा है अगर आपने कभी संसत भवन देखा हो तो संसत भवन की जिस तरीके की look है आपको देखके कुछ अलग सी चीज़े याद आती होगी मतलब कि कुछ मंदिर अगर याद आता होगा तो भी आपको लगता होगा कि ये मंदिर की look है और उसका compound मी काफी ज़्यादा बड़ा है अगर मैं आपको बताओं तो ये संसत भवन एक मंदिर की कॉपी है और उस मंदिर का नाम है योगीनी मंदिर और ऐसे योगीनी मंदिर हमारे भारत में सिरफ 4 हैं और उस चीज़ की कॉपी बना के संसत भवन बनाया गया यानि की योगीनी मंदिर की कॉपी लेके संसत भवन बनाया गया और जो वो मंदीर है उसमें 64 rooms है मतलब कि कमरे हैं और हर इक कमरे में शिवलिंग रखी हुई है और वहाँ पर पूजा वगरा भी चलती है जो कि भारत में चार मंदीर है ऐसे बड़े-बड़े उसी को कॉपी करके ये संसत भवन बना गया है तो अगर आज आपने कभी भी ऐसी वीडियो वगरा देखिए हो जो संसत भवन की रहे और वहाँ पर आपने पंखा भी देखा हो और उस लुक के बारे में आपके भी दिमाग में कभी ना कभी आया हो कि ये जो संसत भवन की लुक है वो मंदीर जैसी लगती है तो हमें कमेंट करके जरूर जिसकी वज़े से आप और हम साथ में जुड़े रहें और आप तक हम नई नीज लेकर आपाई इसी के साथ मैं लेती इजाज़त बबाई टेक्या नमस्कार